नायक जंता पार्टी के शीष नेता दिगवजी सिंग चोटाला द्वारा मेरट रोट पर एक नीजी बैंक के ठॉल में इंडियन नेशनल स्टूडन्स और्गिनाइजेशन इंसो द्वारा आयोजी जीला अस्तरीय मीटिंग को संभोधित किया गया इस अफसर पर उन्होंने कहा कि इंसो के स्थापना दीवस के उपलक्ष में पांच अगस्त को हिसार में एक राजिस्टरीय कारेकरम का योजन किया जाएगा जिसकी तैयारियों को लेकर पूरे परदेश में उनके द्वारा दोरे किये जा रही हैं इसी कडि में आज करणाल में भी इंसो के कारेकरताओं द्वारा कारियों को लेकर मीटिंग की गई जिसमें बड़ी संख्या में कारेकरताओं ने भाग लेकर कारेकरम को सफल बनाने का आश्वासन दिया जन्नायक जिंता पार्टी के नेता दिगवजी सिंग चोटाला ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि दुशन चोटाला द्वारा दुशन चले चोपाल कारे करम का आयोजन किया गया है जो पूरे परतेश में विशाल स्तर पर चलाया जाएगा और लोगों को अपने साथ जोड़ा जाएगा एक सवाल के जवाब में दिगवजी सिंग चोटाला ने कहा कि कुल्दी बिशनोई के घर पर जो इंकम टेक्स की रेट डाली जा रही है उन्होंने कहा बिजेपी एक गलत परंप्रा की शुरुवात कर रही है जिसके वे स्वयम बुक्ट भोगी है इसी राजनीतिक द्वेश भाबना के चलते चोधरी अजे सिंग चोटाला वा ओम प्रकास चोटाला आज नोकरी वर रोजगार देने की ये वज़ में जेल में सजा काट रहे हैं उन्होंने कहा कि भार्ती जिंता पार्टी कुल्दी बिश्णोई के ठिकानों पर साथ चुनाव के समय में इस तरह हैं कि इंकम टेक्स की रेट डलाना बिल्कुल गलत है इस मोके पर उन्होंने इंडियन नेशनल लोगदल और बिजेपी के मध्य चुनावी फिक्सिंग होने की बात भी कही उन्होंने कहा भार्ती जिंता पार्टी इनैलों के साथ चुनावी फिक्सिंग कर रही है कि ये वेंडेटा पॉलिटिक्स जो है ये जन्ता इसको देख रही है ये डेमोक्रेसी की हत्या जिर्व आप अपनी ताक्तों को गलत इस्तेमाल करकर दूसरों को दबाने का प्रयास कर रही है ये आने वाले समय पर जो बड़ा और कड़ा जवाब जो है अर्याना की जन्ता विधान सबाथ एलेक्शने तो ये गलत है और हम सब लोग जो है इस बात के पक्षदर हैं कि ये जो वेंडेटा पॉलिटिक्स है इसका खात्मा ओना चाहिए क्योंकि वेंडेटा पॉलिटिक्स जब तक राजनीती में रहेगी और हम तो कुछ सफरर हैं इस बात की 3,206 लोगों को रोटी देकर उन्हें नौक्री रोजगार दे करके उनको ताकत दे करके आज हमारे प्रिवार के लोग अमारी पारिटी के जो गुखे लोग है वो दस दस साल से जिलो हैं इसलिए हम जो सफरर हैं वो जादा जानते प्शित कर आँ कि वेंडेटा पॉलिटि काफी नुकसान की कबरें आ रही है और विरायका नेना चुटाला जी का उस शित्र में दो रहा है और जाइजा लेकर के वहां के किसानों की उप्यूफ मांगे जो हैं उनक सरकार के सामने रखेंगे और जो मैं फिर आपके कैमरा के माद देम से भी कवगा कि गर उफान पर है जिस भी इलाके में जहां भी रुफसान हो सरकार को सुद लेकर के किसानों के साथ खड़ा हो जब इनेलों बिलकुल ही खतम होने बैज इनेलों तो मैंच फिक्सिंग कर चुकी है और जिसकी मैंच फिक्सिंग हो जाए तो उसके बारे में मुझे जादा कहने की जूप नहीं कॉंगरस के साथ मैंच फिक्सिंग किसी और के साथ कर लें ने वो बीजेपी के साथ में आप सारी बात चाहते हैं पर मेरे से कर वाणे तो आज बड़ा सक्सेसफुल करेक्टरम जिलास्तरिया मीटिंग्स सेंट्रोप की संख्या में लोग यहां पलारे और मैं सब के लिए नियोता लेकर के पांच अगस्तर क्यूंकि जो पेले का कैप्टन होता है उसकी जम्यवारी होती है इंसों का नित्रत मुझे करने का उपसर पार्टी में दिया है मैं आज करनाल जिले के मेरे प्रिवाल के दीच में सब के लिए फिफ्ट पोगस का अमारा जो फांडेशन ड ऐसे ही लिटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए